हेलो हेलो हेलो, नमस्कार, आदाब, क्या हाल चाल? सबसे पहले क्षमा चाहता हूँ, थोड़ी विलंब हो गई, बुरा नहीं मानिएगा, थोड़ी व्यस्तता रहती है हमारी भी, इसलिए थोड़ी विलंब हो गई, लेकिन क्लास लेना था तो आना ही था। तो मेरे प्यारे बंधु, आज हम लोग फिर से मैट्रिक्स का अगला लेक्चर, लेक्चर नंबर थ्री देखने वाले हैं। मैट्रिक्स का लेक्चर नंबर थ्री देखने वाले हैं। हम्म पिछला लेक्चर, दो लेक्चर में हम लोगों ने देखा था, पहला लेक्चर में देखा था हमने मैट्रिक्स एंड इससे टाइप, दूसरा लेक्चर में हमने देखा था algebra of matrix and symmetric skew transpose symmetric skew symmetric, सारा कवर अप कर लिए थे। आज हम लोग देखेंगे Hermitian and skew Hermitian matrices and inverse. चलिए भाई, विलंब नहीं करते हुए शुरू करते हैं हम लोग Hermitian मैट्रिक्स। ये जो सेशन है आप सबों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। जो भी विद्यार्थी, जो भी स्टूडेंट हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं, उन सबों से रिक्वेस्ट है कृपया करके इसमें वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। उन सभी बच्चों के लिए काफी महत्वपूर्ण है जो इस बार यूनिवर्सिटी एग्जामिनेशन देने वाले हैं। पिंकेश कुमार, गुड इवनिंग। तो मेरे भाई, यहाँ पर है Hermitian मैट्रिक्स। Hermitian मैट्रिक्स किसको बोलते हैं? Hermitian मैट्रिक्स किसको बोलते हैं? कोई भी अपने पास कॉम्प्लेक्स स्क्वायर मैट्रिक्स है, कॉम्प्लेक्स स्क्वायर मैट्रिक्स का मतलब वैसा मैट्रिक्स जिसका एलिमेंट क्या हो, कॉम्प्लेक्स नंबर हो, जिसका एलिमेंट क्या हो, कॉम्प्लेक्स नंबर होगा, उसको बोलते हैं हम लोग कॉम्प्लेक्स मैट्रिक्स। और उसका रो कॉलम अगर इक्वल होगा तो कॉम्प्लेक्स स्क्वायर मैट्रिक्स। हम्म हम्म जल्दी से जल्दी जुड़ जाइए सभी बच्चों, जल्दी जल्दी जुड़ जाओ। गुड इवनिंग जमशेद आलम। देखो बंधु, ध्यान से देखोगे बात में यहां मैं क्या कह रहा हूं कि अगर कोई भी कॉम्प्लेक्स स्क्वायर मैट्रिक्स है, कॉम्प्लेक्स स्क्वायर मैट्रिक्स जेड है, वो Hermitian कहलाएगा। शर्त ये होगा कि Z star is equal to में Z, Z star is equal to में Z, Z star is equal to Z. Z star क्या होता है भाई, ये समझना जरूरी है। जेड स्टार जो होता है मेरे भाई, जेड स्टार जो होता वो बेसिकली जेड स्टार का मतलब होता जेड कंजुगेट का ट्रांसपोज या ट्रांसपोज का कंजुगेट, दोनों में से कोई भी लगा सकते हो। मैंने क्या बोला यहां पर ध्यान देने वाली बात है, छोटी सी बात है, ध्यान देने वाली बात है कि जेड स्टार का मतलब हुआ किसी मैट्रिक्स का जो एलिमेंट्स है उसका कंजुगेट निकालो और उसका ट्रांसपोज करो, conjugate transpose of a matrix, इसको बोलते हैं conjugate transpose of a matrix. या पहले ट्रांसपोज कर लो बाद में कंजुगेट करो। तो ऐसे केस में हम लोग बोलेंगे क्या, जेड स्टार और जेड दोनों अगर सेम हो रहा है, in that case matrix is known as Hermitian matrix. ठीक है, समझना बातों को। <clears throat> जैसे मैंने कहा Z star is equal to Z की बात हो रही है, अच्छा तो जेड स्टार अगर मान लो यहां पर से हमारे पास आया जेड इज इक्वल टू में मैट्रिक्स है, जेड कोई मैट्रिक्स है, इसके एलिमेंट्स है Z I J, Z I J, और ऑर्डर है एन बाई एन। ये मैट्रिक्स को हम लोग कंजुगेट ट्रांसपोज बोल रहे हैं। इसका मतलब ये कह रहे हैं कि जेड स्टार जेड स्टार बराबर जेड, मतलब क्या, यहां पर जेड का कंजुगेट, जेड का कंजुगेट और ट्रांसपोज, ट्रांसपोज का मतलब जी आई, ठीक है, ऊपर छतरी लगाए तो कंजुगेट बराबर कितना हो जाना चाहिए, वापस में जेड आई जे ही रहना चाहिए। इन that case हम बोलेंगे matrix is, matrix is Hermitian for all I J. सुनना ध्यान से, मैंने क्या कहा कि कोई भी कॉम्प्लेक्स स्क्वायर मैट्रिक्स है, कॉम्प्लेक्स मैट्रिक्स का मतलब वैसा मैट्रिक्स जिसके नंबर्स कैसे होंगे, कॉम्प्लेक्स नंबर होंगे। कॉम्प्लेक्स मैट्रिक्स मतलब वैसा मैट्रिक्स जिसके नंबर्स कैसे होंगे, कॉम्प्लेक्स नंबर होंगे। यहां मैंने कॉम्प्लेक्स स्क्वायर मैट्रिक्स कहा है, मतलब वैसा मैट्रिक्स जिसके नंबर्स यानी एलिमेंट्स कॉम्प्लेक्स नंबर हो, साथ में रो कॉलम भी इक्वल होगा, तो उस मैट्रिक्स का नाम कॉम्प्लेक्स स्क्वायर मैट्रिक्स होता, और उसका स्टार जेड स्टार बराबर जेड होता हो। और जेड स्टार का मतलब क्या हुआ, जेड स्टार का मतलब कंजुगेट का ट्रांसपोज या ट्रांसपोज का कंजुगेट। किसी मैट्रिक्स का पहले कंजुगेट निकालो बाद में ट्रांसपोज, या पहले ट्रांसपोज बाद में कंजुगेट, तो मैट्रिक्स वही मैट्रिक्स कहलाता है जेड स्टार। कंजुगेट का, कंजुगेट का ट्रांसपोज, कंजुगेट का ट्रांसपोज, समझ रहे हो बात को? तो कोई मैट्रिक्स का कंजुगेट का ट्रांसपोज या ट्रांसपोज का कंजुगेट निकालते हो तो उसका नाम होता है जेड स्टार। और जिस मैट्रिक्स का, जिस स्क्वायर मैट्रिक्स का जेड स्टार और जेड सेम हो, नाम उसका Hermitian मैट्रिक्स। नाम क्या चीज? Hermitian मैट्रिक्स। ठीक है भाई। अब देखिए यहां पर से हम बातें कर रहे हैं कि इससे जुड़ी हुई कुछ खास बातें क्या-क्या हो सकती है। मैंने कहा जब आई और जे दोनों सेम हो, आई और जे सेम होने का मतलब डायगोनल एलिमेंट्स के बारे में बात कर रहे हो। आई और जे सेम होता है डायगोनल एलिमेंट्स का, तो डायगोनल एलिमेंट्स के बारे में हम बात कर रहे हैं। क्या बात कर रहे थे सर कि यहां पर जेड जे आई बराबर जेड आई जे है। हम्म, अच्छा, जेड जे आई का कंजुगेट बराबर जेड आई जे है। अच्छा, इसका मतलब आई के जगह जेड पुट करोगे, आई के जगह जे पुट कर लो या जे के जगह पर आई पुट कर लो, तो जेड आई आई बराबर में जेड आई आई का कंजुगेट। अच्छा, इसका मतलब यहां से अगर मान लो कोई कॉम्प्लेक्स नंबर है, जेड आई आई कोई कॉम्प्लेक्स नंबर है एक्स प्लस में आयोटा वाई, क्योंकि कॉम्प्लेक्स मैट्रिक्स का एलिमेंट है, तो यहां पर से जेड का कंजुगेट आपसे पूछेगा एक्स माइनस आयोटा वाई। बिल्कुल, ये तो बातें आपको समझ में आती होगी। यस सर। अब ये समझिए मेरे भाई मेरे बंधु कि यहां पर जो सीन बन रहा है उसके हिसाब से जेड आई आई एक्स प्लस में आयोटा वाई है और ये एक्स माइनस में आयोटा वाई है, और हमें देखने को मिल रहा है क्या, यहां पर से हम इस दोनों भाई साहब को कैंसिल कर सकते हैं। यस, तो हम क्या देख पा रहे हैं सर कि two, two iota y is equal to zero, इसका मतलब यहां से y is equal to zero, इसका मतलब जेड आई आई जो होगा, जेड आई आई इसका सिर्फ जेड आई आई के पास जो होगा वो सिर्फ और सिर्फ x होगा, y तो जीरो हो गया। अगर x है इसका मतलब बोलेंगे कि ये भैया प्योरली रियल है। क्या है? प्योरली रियल है। इसका मतलब यहां से बोल सकते हो क्या, that is main diagonal elements जो है, मेन डायगोनल एलिमेंट्स are real, यानी Hermitian मैट्रिक्स का मेन डायगोनल एलिमेंट्स हमेशा रियल होगा। अगर हम बात करें नॉन डायगोनल एलिमेंट्स के बारे में, तब नॉन डायगोनल एलिमेंट्स के बारे में बात करेंगे तब क्या होगा, जेड आई जे बराबर में जेड कंजुगेट जी आई। मतलब क्या, मतलब यहां पर से यह समझ आता है that is कि अगर हम जेड वन टू के बारे में बात करेंगे तो जेड टू वन होगा कंजुगेट में, जेड हम बात करेंगे यहां पर से वन थ्री तो कंजुगेट में जाएगा जेड थ्री वन, और उसके बाद जेड टू थ्री जाएगा जेड थ्री टू के कंजुगेट। ऐसा कुछ सीन बन रहा है। यस बंधु, यस यस यस। ये कहाँ फायदा पहुंचाएगा, एग्जाम्पल लिखने में बड़ा मजा आएगा इससे, ठीक है भाई। ओ भैया अभी Hermitian है, उसके बाद Skew Hermitian आएगा, तुम तो एक कदम आगे चल रहे हो मेरे से, पता नहीं कौन सा ट्वेल्थ का बैच एक स्टार्ट हो रहा है भाई मेरे, ट्वेल्थ का बैच एक स्टार्ट हो रहा है सेकेंड ऑफ मार्च से, और बाकी बैच पंद्रह मार्च से। First batch, second and third batch. Sheetal Kumar, अगर हम कह रहे हैं कि रियल नंबर के दुनिया में, मतलब इस रियल नंबर के फील्ड में हर किसी भी इस कॉम्प्लेक्स स्क्वायर मैट्रिक्स का सारा एलिमेंट अगर रियल नंबर हो जाए, Hermitian मैट्रिक्स बन जाता है सिमेट्रिक मैट्रिक्स, Hermitian मैट्रिक्स बन जाता है सिमेट्रिक मैट्रिक्स। देखो जरा सा मैं यहाँ पर छोटा सा एग्जांपल पेश करने जा रहा हूं आपके लिए Hermitian का। हमने लिया यहाँ पर जेड कोई मैट्रिक्स है, यस, इसका एलिमेंट्स जो है हम टू बाई टू का लिख के दिखाते हैं आपको। सबसे पहले यहाँ पर चार एलिमेंट्स लिखना होता है। हमने पहले ही यहाँ पर क्लियर कर लिया है कि डायगोनल्स हमें रियल ही लिखना है, ठीक है। ओ भैया ट्वेल्थ में सीबीएसई या बिहार बोर्ड अलग अलग होता है क्या? हमें लगता है कि सीबीएसई या बिहार बोर्ड अलग अलग होता है। एग्जाम का पैटर्न दोनों का अलग है, सिलेबस तो सेम ही है ना बाबूजी।
आप लोग अलग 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 करके बेचारे बिहार बोर्ड को बिहारी बना दियो। यहां पर रियल रहेगा, वन ले लिया हमने और यहां माइनस थ्री ले लिया, कोई दिक्कत नहीं। और यहां पर मैंने कहा कि ये जो एलिमेंट लगाओगे, इसे टू प्लस में लिख दिया मैंने फाइव आयोटा, इसका कंजुगेट यहां लगाओगे टू प्लस में टू माइनस में फाइव आयोटा। अब यहां पर जेड स्टार निकाला मेरे भाई, तो पहले क्या करो, जेड स्टार का मतलब जेड कंजुगेट का ट्रांसपोज या ट्रांसपोज का कंजुगेट, ऐसा समझ के चलिएगा। यहां पर से जेड स्टार निकालना हमें भाई, जेड स्टार, जेड स्टार का मतलब हो गया यहां पर जेड का कंजुगेट का ट्रांसपोज। आप इसी को फॉलो कीजिएगा, पहले कंजुगेट बाद में ट्रांसपोज। इसका मतलब हम यहां पर से पहले क्या करेंगे, इसका सभी एलिमेंट्स का कंजुगेट लिख लेंगे, आप बाद में उसका ट्रांसपोज लगा देंगे। तो कंजुगेट मतलब वन का कंजुगेट वन ही रहता है, रियल नंबर का कंजुगेट वही रहता है, सेम टू सेम। इसका कंजुगेट मतलब टू प्लस में फाइव आयोटा, इसका कंजू टू माइनस फाइव आयोटा भाई मेरे, two minus five iota, two minus में फाइव आयोटा। और यहां पर देखा जाए तो टू प्लस में कितना सर, फाइव आयोटा, और यहां माइनस थ्री का कंजुगेट वही रहता है। अब इसका कर लो ट्रांसपोज। ट्रांसपोज का मतलब यहां पर से बंधु one two plus minus five iota और टू प्लस में फाइव आयोटा, रो को हमने कॉलम बना दिया तो कॉलम अपने आप रो बन चुका है। आपको क्या देखने को मिला, वापस ये जेड आता है। मैंने कहा था ना एग्जाम्पल लिखने में बड़ी फायदा करेगा, दोनों को रियल रखो, इसका कंजुगेट ये रखो। सुनिए यहाँ, good evening Arpita, good evening. अब बंधु आते हैं एसक्यू Hermitian मैट्रिक्स पर। एसक्यू Hermitian मैट्रिक्स इसको बोलते हैं, एसक्यू Hermitian मैट्रिक्स। Hermitian का बस बड़ा भाई है एसक्यू Hermitian, बड़ा भाई बोलो या टेढ़ा भाई बोलो, दियाद बोल सकते हो, दियाद ऐसे ही टेढ़ा होता है, दुनिया कहती है ऐसा, मुझे मैं नहीं कहता। Z star is equal to में जेड, लेकिन माइनस के साथ। ठीक है भाई, हाँ। इसका मतलब यहां जो हमने कहा कि that is अगर हमारे पास में जेड is equal to में जेड ले लिया हमने जेड आई जे, इसका एलिमेंट, इसका ऑर्डर ले लिया N by N. Z star बराबर माइनस जेड मीन्स क्या सर, यहां से जेड स्टार का मतलब हुआ जेड का जेड आई जे है, तो जेड जे आई बनाओ पहले, ट्रांसपो कंजुगेट ट्रांसपोज हो गया, कंजुगेट कर लो, ये माइनस में जेड आई जे के बराबर हो for all I and J. हम्म, ऐसा कुछ। अब देखने वाली बात यहां पर है मेरे भाई बंधु कि आई और जे बराबर है तब, मतलब फिर से मैं डायगोनल में घुसने जा रहा हूं, डायगोनल एलिमेंट्स में घुसने जा रहा हूं भैया, डायगोनल एलिमेंट्स आई और जे बराबर है तो उस केस में जो हमारे पास जो फॉर्मेट है वो तो ये लिख दिया मैंने, ठीक है, इस माइनस को इधर करके लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं है। अब हम इसमें कर रहे हैं क्या, आई और जे बराबर, मतलब जेड आई आई बराबर में लिखोगे Z I I is equal to minus में जेड आई आई। यहां पर भाई ने गड़बड़ लिख दिया है, यहां भी गड़बड़ था। हम्म, Skew Hermitian को एंटी Hermitian बोल सकते, क्यों ऐसा क्यों दिमाग में ख्याल आ रहा है? जो उसके माता पिता ने नाम रख दिया है उसके साथ क्यों छेड़खानी करना है? हमें उसके नाम का छेड़खानी नहीं करना है, हमें काम करना है सिर्फ किस में, उसको सीखना है, उसका नाम नहीं बदलना है। नहीं बोल सकते भाई, सीधा बात।
अब यहाँ पर से बात करेंगे हम लोग यहाँ पर तो क्या कहानी बनेगा सो बताओ। अगर आपसे कहा गया कि z बराबर कोई कॉम्प्लेक्स नंबर है, z आई जे बराबर कोई कॉम्प्लेक्स नंबर है, इसका मतलब यहाँ से लिखोगे x प्लस में आयोटा y, इधर लिख दिया माइनस के साथ x plus आयो x माइनस आयोटा y, क्योंकि यहाँ पर तो कंजुगेट भी लगा रखा है। माइनस से मल्टीप्लाई करोगे, माइनस से मल्टीप्लाई तो ये हो जाएगा प्लस, ये हो जाएगा प्लस कैंसिल। हम लिख सकते हैं यहाँ पर से टू एक्स बराबर कितना जीरो, यानी कि x बराबर कितना सर लिख सकते हैं हम लोग जीरो। इसका मतलब क्या, इसका मतलब ये कह सकते हैं कि z जो है ना, z, z जो हम x प्लस आयोटा y सोच रहे थे, z i j, z a जो x प्लस आयोटा y सोच रहे थे, z i i जो iota x plus iota y सोच रहे थे, सिर्फ उसमें क्या रहेगा अपने पास x जीरो हो चुका है, सिर्फ आयोटा y रहेगा। इसका मतलब प्योरली इमेजिनरी, प्योरली इमेजिनरी या फिर जीरो, या फिर जीरो। ठीक है भाई। इसका मतलब यहां पर से ये कहेंगे कि डायगोनल एलिमेंट्स जो होगा इसका main diagonal elements, main diagonal elements are purely imaginary और जीरो। मतलब डायगोनल एलिमेंट जब कभी लिखोगे या तो सिर्फ आयोटा वाला लिखोगे या फिर जीरो लिखोगे। आइए इसका नॉन डायगोनल एलिमेंट्स की बात करते हैं, जब आई जे बराबर नहीं है तब। इसका मतलब यहां पर से यह समझ आता है हमें दैट इज कि z बराबर x प्लस आयोटा, z आई जे बराबर में माइनस के साथ z जे आई कंजू, z आई जे बराबर माइनस के साथ z जे आई है। इसका मतलब z वन टू जब लगाऊंगा तो ये माइनस के साथ टू वन बन जाएगा, लेकिन कंजुगेट भी रखेगा अपने पास। उसके बाद z टू थ्री अगर लगाता हूं तो ये z थ्री टू बनेगा, z थ्री टू बनेगा और थ्री टू, थ्री टू बनेगा विथ कंजुगेट। उसके बाद बात करेंगे हम लोग इसमें आगे।
वाह बेटा आशीष रंजन तो डायरेक्ट आइजन वैल्यू पे पहुंच गया। अभी हम मैट्रिक्स के बिगिनिंग में है, शुरुआत में है, तो पहुंच गया डायरेक्ट आइजन वैल्यू पे। कमाल बात है भाई। <laughs> हमारे, हमारे जो पास स्टूडेंट सब जो मिले हैं ना भाई, हमारे पास जो स्टूडेंट सब मिले हैं वो सब कुदरत का करिश्मा है, ठीक है, कुदरत का करिश्मा है। जेड वन थ्री का टू थ्री का कंजुगेट, टू वन का, हो हो सॉरी, थ्री वन का कंजुगेट। यहां पर कहानी अपने सामने में हाजिर है।
पार्ट टू का सीक्वेंस स्टार्ट करिए ना सर। बिल्कुल आप लोगों का आदेश सर आंखों पे होगा, बहुत जल्दी ही स्टार्ट करेंगे। मार्च के फर्स्ट, सॉरी मार्च के लास्ट वीक में, मार्च के लास्ट वीक में स्टार्ट करने वाले हैं। हमारे पास कोई मैट्रिक्स दिया है, सपोज करो जेड। अभी देखो हमें स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स लिखना है टू बाई टू का। यहां पर हमने चार एलिमेंट्स पुट ऑन कर दिया, कर दिया सर? हाँ सर, हाँ हाँ, कोई दिक्कत नहीं, बच्चे से लोग कॉपी पेस्ट कर लेते हैं, अपना उसको रिपीट करते रहते हैं। यहां पर जीरो या सिर्फ आयोटा वाला लगाओगे, यानी टू आयोटा थ्री आयोटा चलेगा। यहां लिखोगे थ्री प्लस में फोर आयोटा, इसका कंजुगेट भी और माइनस भी होना चाहिए यहां पर। तो कंजुगेट का मतलब क्या हो जाएगा, माइनस बीच में थ्री माइनस फोर आयोटा, और उसको माइनस से मल्टीप्लाई करना है, इसका मतलब माइनस थ्री और प्लस कितना फोर आयोटा, है कि नहीं? तो यहां से हम बोल सकते हैं क्या सर, जेड स्टार निकालना हमें। यस सर, तो जेड कंजुगेट का ट्रांसपोज, इसका मतलब यहां से बात करेंगे क्या, कंजुगेट लगा लेता हूं, ट्रांसपोज कर लूंगा अगले स्टेप में। तो यहां जीरो, इसका कंजुगेट थ्री माइनस फोर आयोटा और इसका minus three minus four iota और माइनस में टू आयोटा, ऐसा। अब इसका जो है हम करेंगे ट्रांसपोज, तो zero three minus four iota minus three minus four iota और साथ में कितना टू आयोटा। अब लेता हूं इसमें से माइनस कॉमन, माइनस हमने कॉमन ले लिया तो यहाँ पे जीरो का जीरो, ये बन जाएगा थ्री प्लस में फोर आयोटा, ये वाला अपने पास में minus three plus four iota और ये वाला आपस में टू आयोटा। तो मेरे ख्याल से लगता है कि आप पहुंच चुके हो माइनस जेड तक, इसका मतलब स्क्यू Hermitian है। अगर किसी भी कॉम्प्लेक्स, इसमें कॉम्प्लेक्स स्क्वायर में या Hermitian Skew Hermitian मैट्रिक्स में, किसी भी Skew Hermitian मैट्रिक्स में अगर हम सारे रियल नंबर्स पुट इन कर दिए, मतलब रियल नंबर के दुनिया में बात कर रहे होंगे, तो ये रियल नंबर होगा। ये रियल मतलब फोर आयोटा नहीं है, ये फोर आयोटा नहीं है हमारे पास, तो ये बन जाएगा अपने पास skew symmetric matrix, skew symmetric matrix.
मतलब Hermitian में सभी नंबर्स अगर रियल कर दिए जाएं तो Hermitian सिमेट्रिक, और Skew Hermitian में सारे नंबर्स रियल कर दिए जाए तो Skew Hermitian, Skew Hermitian सारे नंबर रियल, Skew Hermitian में सारे नंबर्स को रियल कर दिया जाए तो स्क्यू सिमेट्रिक, Hermitian में सारे नंबर्स को रियल तो सिमेट्रिक। हम्म, और उसके बाद फिर जितने भी Skew Hermitian है उसमें सारे नंबर्स रियल तो स्क्यू सिमेट्रिक। इसका कुछ प्यारा प्यारा प्रॉपर्टीज है, इसको भी देख लेंगे हम लोग। ए अगर Hermitian है इसका मतलब A iota A skew Hermitian होगा। देखता हूं मैं इसको प्रूफ करता हूं, इसका प्रूफ नहीं आता एग्जामिनेशन में, एक ही इसमें अंदर में जो प्रूफ करने लायक है तो एग्जामिनेशन में आने का चांस रहता है। A star is equal to में A, A star is equal to A है, ठीक है भाई। तो हमें यहां पर से बात करना है आयोटा ए का स्टार, तो इसका मतलब आयोटा का कंजुगेट ए स्टार होता है, क्योंकि आपने कहा कंजुगेट ट्रांसपोज, तो कंजुगेट मतलब आयोटा का कंजुगेट। अब ये बन जाएगा अपने पास में सर, यहां से हम कह सकते हैं आयोटा कंजुगेट माइनस आयोटा, ए स्टार तो ए लिख सकता हूं ना जी सर, इसी का स्टार यही आया बट माइनस के साथ आया, इसका स्टार करा यही आया बट माइनस के साथ आया, ठीक है। अगर हमारे पास में दिया हुआ है स्क्वायर मैट्रिक्स, जो एक स्क्वायर मैट्रिक्स, ये समझ में आया, इसका स्टार यही आया बट माइनस के साथ आया, तो कहलाएगा क्या चीज, Hermitian. ए अगर skew Hermitian, A square matrix है तो ए प्लस ए का, ए प्लस ए का star Hermitian, A minus A का star skew, A minus A star. ये भाई साहब ने थोड़ा गड़बड़ कर दिया इसके अंदर में, Skew Hermitian.
और A star into A Hermitian और A into A star is also Hermitian. ठीक है, इस का प्रूफ कभी-कभी समटाइम्स एग्जामिनेशन में देखा गया है कि प्रूफ इसका आ जाता है कभी-कभी, तो आप लोग घबराए नहीं, ब्रीफ में इसका हम प्रूफ भी सिखाते चलते हैं आपको। इसका प्रूफ हमें पहला प्रूफ करना है तो भैया क्या करेंगे, ए प्लस में ए स्टार, ये ऊपर स्टार, इसका मतलब ए स्टार और प्लस में ए स्टार का स्टार, बिल्कुल ट्रांसपोज की तरह काम करता है ये। डबल स्टार करने पर वापस वही आ जाता है, तो ए स्टार प्लस में ए, तो इसका मतलब यहां से कह सकता हूं कि ए प्लस में ए स्टार वापस वही आया, इसीलिए ये सिमेट्रिक है, सॉरी Hermitian है। ठीक है, ये Hermitian है, Hermitian T I A N होगा, बच्चे ने ओ कर दिया है, यहां पर ए लगा देना भाई मेरे, ओ कर दिया है भाई ने। हम्म, तो दूसरा केस में आ जाओ, ए माइनस ए स्टार, तो ए माइनस ए स्टार का मतलब हो जाएगा भाई मेरे यहां पर से ए का स्टार फिर माइनस में ए स्टार का स्टार, यानी कि ए स्टार माइनस में ए, माइनस कॉमन ले लिया, ए माइनस में ए स्टार, इसका मतलब ये बन गया अपने पास Skew Hermitian, क्योंकि सेम चीज आ रहा माइनस के साथ। इसका मतलब लिखोगे यहां पर से ए माइनस में A star is skew Hermitian, क्या बोलोगे इसको, Skew Hermitian. ठीक है भाई, हाँ जी। अगर इसका तीसरा चौथा प्रूफ करना है तो वो भी कर देता हूं। तीसरा नंबर पे अपने पास में है क्या, A into A star, A into A star.
का स्टार, यानी कि यहां से ए स्टार का स्टार ट्रांसपोज वाला रूल, रिवर्सल लॉ, पहले इस पर चढ़ाया स्टार लेकिन इसको उल्टा लिखा, मतलब इसको बाद वाला को पहले, इसको बाद में, डबल स्टार से वही आता है, तो हो तो गया फिर तो A into A star is Hermitian, क्योंकि इसका स्टार लगाने पर वापस वही आ गया। एजुकेशन प्लानेट नमस्ते भैया, अर्पिता जी पढ़े हुए ये सब ऐप के अंदर में फिर से रिवीजन कर रहे हैं, बिल्कुल रिवीजन कर लीजिए क्योंकि रिवीजन करने से ही एग्जामिनेशन बेहतर जाता है। सोनू कुमार जी गुड इवनिंग। और चौथा नंबर में चलो, ए स्टार इंटू ए का स्टार, यहां से बोल सकते हो इसमें भी उल्टा कर लो, ए स्टार पहले और ए स्टार का स्टार बाद में, यानी कि ए स्टार और ए ऐसा। हेलो माय स्टडी सेंटर, इसका मतलब मैं यहां से बोल सकता हूं A star A is Hermitian, सही है। चलो आगे, ये प्रॉपर्टी काफी महत्वपूर्ण है, इसका एग्जामिनेशन में आने की पूरी पूरी संभावना रहती है, तो कृपया करके इसको दिल से लगा के रखें। बिल्कुल वो जैसे प्रूफ किए थे हम लोग, सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक में एक्सप्रेस कर सकते किसी भी मैट्रिक्स को, किसी भी स्क्वायर मैट्रिक्स को यूनिकली। सेम फंडा यहां पर भी है कि किसी भी स्क्वायर मैट्रिक्स ए को हम एक्सप्रेस कर सकते हैं uniquely as the sum of as the sum of Hermitian and skew Hermitian, Hermitian and skew Hermitian. अभी मैट्रिक्स खत्म होगा, उसका ट्रिगोनोमेट्री, ट्रिगोनोमेट्री के बाद थ्योरी ऑफ इक्वेशन स्टार्ट होगी। अभी कुछ भी नहीं ऐसा। <clears throat> देखो भैया, इसका प्रूफ तो एकदम बढ़िया से सीख ही लो, क्योंकि एग्जामिनेशन में सबसे महत्वपूर्ण कोई अगर बंधु है तो यही है। सेम सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक की तरह वो वाला ये वाला सिमिलर है, दोनों में से कोई एग्जामिनेशन में एक रहने का पूरा पूरा चांस है, रहने का चांस क्या रहेगा ही। देखो भाई बंधु, यहां पर पहले एक इस मैट्रिक्स ए को हम दिखाएंगे कि वो सम ऑफ Hermitian और स्क्यू Hermitian है, बाद में दिखाएंगे वो यूनिक है। तो देखो हमारे पास ए दिया है तो ए इज इक्वल टू हमने दो से डिवाइड लगा दिया, दो से मल्टीप्लाई लगा दिया, और मैंने इसको कर दिया ए प्लस में ए, अब प्लस में ए स्टार माइनस में ए स्टार।
अब यहां पर से देखो one by two A plus में ए स्टार को मैंने साथ कर दिया, अब फिर प्लस में ए माइनस ए स्टार को मैंने साथ कर दिया, बहुत बढ़िया। और हाफ से मैंने इसको साफ कर दिया, मतलब मल्टीप्लाई भी कर दिया। ए प्लस में A star plus A minus में ए स्टार और यहां पर ए है, ठीक है। हम्म, अब हम ये जानते भी हैं कि A plus A star Hermitian होता और A minus A star skew Hermitian होता, जानते हैं जी सर। फिर भी हम यहां पर कहेंगे therefore it is of the form A is equal to P plus Q के फॉर्म में है, जिसमें हम कह रहे हैं कि वेयर P जो है, वेयर P जो है वो है हाफ इंटू ए प्लस में ए स्टार, ठीक है। अब सुनना ध्यान से, हमारे चॉइस पर डिपेंड करता है कि इसको हम प्रूव भी कर दें कि ये Hermitian है, हमारे चॉइस पर डिपेंड करता है, क्योंकि हम जानते भी हैं कि ये Hermitian है, ठीक है। तो ऐसा करें क्या P स्टार निकाल देते हैं ताकि हम इसे जज कर सकें, मतलब क्लियरली बता सके। तो देखो बाबू भैया यहां पर जो है इसका स्टार निकाल लिए, आप बाहर आ जाता कोई बात नहीं, ए स्टार रहेगा ये, अब प्लस में ए डबल स्टार आ जाएगा इसके ऊपर, ऐसे हाफ इंटू में A star A double star यहां पर half into A star plus में ए, इसका मतलब वापस आ गया ये पी, इसका मतलब बोलोगे पी इज Hermitian, ठीक है बंधु। अब इसमें दूसरा केस था हमारे पास में एंड दूसरा Q half into A minus में ए स्टार, ठीक है, अब देखो इसका भी स्टार निकाल के देख लो, वैसे नेसेसरी नहीं है लेकिन कर देंगे तो और ज्यादा आनंद मिलता है। आप तो बाहर ही रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। हाफ इंटू में ये A star minus A star का स्टार, हाफ इंटू में ए स्टार माइनस ए, ठीक है। अब यहां से माइनस कॉमन लूंगा तो यहां से आ जाएगा ए माइनस में ए स्टार, ठीक है। अब बताओ यहां पर से ये क्या बन जाएगा, माइनस का क्यू, इसका मतलब क्यू हुआ ना is skew Hermitian, yes sir. इसका मतलब यहां से बोल सकते हैं देयरफॉर ए बराबर जो पी प्लस क्यू था is sum of Hermitian and skew Hermitian, ठीक है भाई। अब, अब सुनो ध्यान से, अब इसका यूनिकनेस दिखाना है। क्या दिखाना है? यूनिकनेस, वीकनेस मत समझना, यूनिकनेस, वीकनेस नहीं, यूनिकनेस, फॉर यूनिकनेस। अब सुनना ध्यान से, हम उसके लिए मान लेते हैं भैया इफ पॉसिबल, कह रहा है कि यूनिक होगा लेकिन फिर भी हम जबरदस्ती मान ले पॉसिबल लेट ए बराबर में एक्स प्लस में वाई, जहां पर एक्स क्या है, एक्स Hermitian है, यानी कि एक्स स्टार बराबर में एक्स, ठीक है। अब ये भी बात ख्याल रखना ऑल्सो कि एक्स जो है वो अलग है किससे, पी से, टेम्पोररी तत्काल बोल रहा हूं।
वाह मेरे प्यारे बच्चों, इस सबको बढ़िया से बनाइए, इस थ्योरम को बहुत बढ़िया तरीका से सीखिएगा, इस प्रॉपर्टी को। तुम लोग लाल पीले बच्चे हो मेरे, और इसको अगर बढ़िया सीख लोगे, देखो मैंने यहाँ पर अपना दिल निकाल के रख दिया है, देखो अपना दिल निकाल के रख दिया। अब काउंट मत करना कितना है, मेरे पास जितना स्टूडेंट है उतना सारा दिल है। हमने यहाँ पर अपना दिल निकाल के रख दिया है और तुम लोग इस थ्योरम को पूरे दिल से करना मेरे लाल पीले बच्चों, ठीक है बच्चों। अब बढ़िए यहाँ पर से हम बात करते हैं y के बारे में। Y is skew Hermitian, इसका मतलब y star is equal to minus का y, ठीक है। हाँ, और ऑल्सो ये बात याद रखना है भैया, यहां पर, यहां पर जो हम लोग y ले रहे हैं वो y क्यूब से अलग है, ठीक है। यूनिकनेस में यही चीज ध्यान रखना होता है कि जो चीज आपको बोल रहा प्रूफ करने के लिए वही चीज ले लो। अब बोलो कि हम गलत लिए हैं, हैं उससे अलग फॉर्मेट ले लो और बोलो कि हम गलत ले लिए, बाद में दिखा दो कि हम जो गलत लिए वो गलत ही था। <laughs> यानी कि यहां पर से अब हम निकालेंगे ए का स्टार, कौन सा ए सर जो फर्स्ट इक्वेशन से हमें देखने को मिला है, यहां पर ये x प्लस वाई का स्टार।
हाँ हाँ, लाइक करना जरूरी नहीं है, आप लोग लाइक करने में अपना एनर्जी क्यों खत्म कर रहे हैं। देखिए आप वीडियो को लाइक कर देंगे, शेयर कर देंगे तो आपके घर का, सॉरी घर का बोल रहा हूं, आपके मोटरसाइकिल का, आपके शरीर का एक लीटर खून या पेट्रोल खत्म हो सकता है। इसलिए वीडियो को लाइक ना करें और शेयर ना करें, ठीक है। आपके शरीर का खून और हम्म। अब यहां से हम देख रहे हैं कि x स्टार प्लस में y स्टार आ गया है। हाँ जी सर, x स्टार को x लिखेंगे, y स्टार को y लिखेंगे माइनस का। इसका मतलब a स्टार इतना है अपने पास, सेकंड इक्वेशन आ गया। अब फर्स्ट और सेकंड को सॉल्व कर लेते हैं, तो दोनों को ऐड करेंगे तो x और x मिलके 2x बना देगा। तो हमने क्या पहला और दूसरा को ऐड, तो हमारे पास क्या मिला सर, a प्लस में a स्टार बराबर 2x, और यहां से x is equal to half into में a प्लस में a स्टार, जो कि आ गया x is equal to p का वैल्यू, ये तो p का वैल्यू था। उसके बाद बात करेंगे हम लोग इसमें तो पहला और माइनस दूसरा का, इसका मतलब a माइनस में a स्टार, हमारे पास आ जाएगा टू वाई, यानी कि यहां से y इज इक्वल टू लिखोगे हाफ इंटू ए माइनस में a स्टार, यानी कि y इज इक्वल टू लिखोगे क्यू। इसका मतलब हम जो है माने थे कि भैया x p के बराबर नहीं है, y q का बराबर नहीं है, लेकिन यहां तो उल्टे प्रूफ हो गया कि भैया x p के बराबर है, y q के बराबर है। इसका मतलब यहां से बोलेंगे क्या कि it is which is contradiction, therefore which is contradiction, which is contradiction, यानी कि यहां पर से बोल सकते हैं हम लोग our supposition Is wrong, हमारा जो मानना है वो गलत है, हम माने वो गलत है। इसका मतलब बंधु हेंस हम यहां से बोल सकते हैं कि ए बराबर में P plus Q जो था और X plus Y दोनों सेम चीज है, अलग अलग नहीं है। इसका मतलब ये जो अपने पास था ये यूनिक है, ये क्या है, यूनिक है, इट इज यूनिक, ठीक है। यहां आगे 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 भाई, हाँ।
ध्यान दीजिएगा भैया, तो ये हो गया अपना प्रूफ कंप्लीट। अब बढ़ते अगले कहानी पे। चौथा प्रॉपर्टी, ए अगर स्क्यू Hermitian है, ए स्क्यू Hermitian मैट्रिक्स है, तो आयोटा ए Hermitian मैट्रिक्स होगा, ठीक है। ए अपने पास स्क्यू Hermitian मैट्रिक्स है मेरे भाई, स्क्यू Hermitian मैट्रिक्स है, आयोटा ए जो होगा वो भी वो वो Hermitian हो जाएगा, ठीक है। और ए यहां पर सुनना ध्यान से, तो ए स्क्यू Hermitian होने का मतलब हो गया कि A star is equal to A लिखना है मेरे भाई, लेकिन माइनस के साथ। और हमें बात करना है इसमें आयोटा ए के बारे में, तो आयोटा ए का स्टार लगाऊंगा तो आयोटा का कंजुगेट और ए स्टार, ठीक है भाई। इसका मतलब iota conjugate minus iota A star तो माइनस ए बोल सकते हो, हाँ जी। इसका मतलब ये हो जाएगा आयोटा ए, तो आयोटा ए का स्टार आयोटा ए आया, इसका मतलब आयोटा ए Hermitian है। ओहो, कितना तुम लोग हल्ला हुल्लम कर रहे हो।
क्या हल्ला मचा रहा भाई? एलेवन में एग्जामिनेशन अप्रैल लास्ट वीक में है। ओके, समझ नहीं आया, क्या समझना है तुमको, क्या बोलते हैं पब्लिक पता नहीं। सब्सिडरी का स्पेलिंग सही से लिखो, कोई बात नहीं सर, आप बता दीजिए ना कब से एग्जामिनेशन होने वाला। अप्रैल में एग्जामिनेशन होने वाला है भाई, अप्रैल में एग्जामिनेशन होने वाला है, लेकिन अभी तक कंफर्म डेट नहीं आया है, तो होली के बाद सूचना मिल जाएगा। क्या square matrix uniquely expressed as the sum of Hermitian और स्क्वायर Hermitian? भैया ये लड़का कौन है भैया? आशीष रंजन, आशीष रंजन। ओ भैया आशीष रंजन कहाँ हो? देखो तो ये मैंने क्या प्रूफ किया, ये मैंने क्या प्रूफ किया भाई मेरे, कहाँ ध्यान है आपका? ऐसे मत किया करो बंधु। अब देखो अगला कहानी अपने सामने में आ रहा है सर। हम्म। अब देखा लीजिएगा यहां पर से क्या ए और बी Hermitian अगर हो, ए और बी Hermitian है तो A plus A plus B Hermitian ही होगा, ए इंटू बी भी Hermitian होगा। लेकिन थोड़ा इस केस में याद रखिएगा कि ए बी बराबर बी ए होना चाहिए। और इस केस में चले आते हो तो ए बी प्लस में बी ए Hermitian होगा और A B minus B A skew Hermitian होगा। ये बिल्कुल सेम उसी की तरह है जैसे सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक वाला था। ठीक है भाई, चलिए कहानी कंप्लीट हुआ स्क्यू Hermitian Hermitian का। अब चलते हैं हम लोग एडज्वाइंट पे। एडज्वाइंट क्या होता है किसी मैट्रिक्स का? किसी मैट्रिक्स का एडज्वाइंट क्या होता है? एडज्वाइंट किसी मैट्रिक्स का क्या होता है भैया? देखो कोई स्क्वायर मैट्रिक्स अपने पास है जिसका नाम ए है, अगर उसका एडज्वाइंट पूछ रहा है तो हमें सिंपल सा काम करना है। क्या सिंपल सा काम करना है? क्या ट्रांसपोज निकालना है। किसका? Matrix form by formed by cofactors, matrix formed by cofactors, matrix formed by cofactors. ठीक है, अब सीएम साइंस कॉलेज में रोज जाते हैं, प्रोफेसर से पूछते हैं कि बोले अप्रैल के लास्ट वीक में होने। हाँ वही तो बोल रहा हूँ, अप्रैल में का डेट अनाउंस है, कोई फिक्स नहीं है कि अप्रैल में होगा ही। ठीक है, चलो ध्यान दीजिए यहाँ पर। यहां मैंने बोला कोई स्क्वायर मैट्रिक्स दिया हुआ ए, उसका ट्रांस, उसके मैट्रिक्स ऑफ कोई भी स्क्वायर मैट्रिक्स ए दिया, उसका एडज्वाइंट क्या होता है सर? तो transpose of matrix formed by cofactors of elements of A. यानी कि कोई मैट्रिक्स आपके पास दिया हुआ, उसके एलिमेंट्स को रिप्लेस करके उसके कोफैक्टर्स डाल दीजिए और उसका ट्रांसपोज कीजिएगा, that is adjoint, जो कि ट्वेल्थ में भी आप पढ़ते हैं। अच्छा भैया जी, इसको डिनोट करते हैं हम लोग, it is denoted by, it is denoted by, it is denoted by A D J और ए। इसका मतलब बंधु यहां पर से कह सकते हो that is यहां पर से adjoint of A, adjoint of A जो हुआ बेसिकली क्या हुआ sir? Transpose, transpose of matrix of cofactors, matrix by cofactors या मैट्रिक्स ऑफ कोफैक्टर्स, मतलब कोफैक्टर से तैयार, कोफैक्टर से तैयार मैट्रिक्स, कोफैक्टर से तैयार मैट्रिक्स का ट्रांसपोज।
सही है। अब सुनिए ध्यान से, यहां पर से जैसे कि हमारे पास एलिमेंट दिया, मैट्रिक्स दिया ए, आप कोफैक्टर तो मेरे ख्याल से जानते होंगे, that is मैं यहां पर से लिख दे रहा हूं, पहले ऐसे लिखूं, that is का मतलब यहां पर से ऐसे समझो, ए बराबर मैट्रिक्स है अपने पास में A one one, A one two, A two one three, A two one, A two two और A two three, A three one, A three two और ए थ्री थ्री, ये है अपने पास मैट्रिक्स। आप इसका एडज्वाइंट क्या होगा मेरे भाई, तो एडज्वाइंट निकालने का मतलब हुआ एडज्वाइंट ऑफ ए, क्या करना है इसमें, सिंपल सा बात, इसका ट्रांसपोज निकालोगे, किसका सर, तो इसके एलिमेंट का कोफैक्टर से लिखो, तो A one one, A one two, A one three, हमने एलिमेंट छोटा का नाम एलिमेंट, अब बड़ा वाला का नाम हुआ cofactor, cofactor of A one one हुआ ये। कोफैक्टर निकालने आता होगा, ट्वेल्थ में पढ़े होंगे मेरे ख्याल से, ठीक है भाई। अब ध्यान दीजिए यहां पर से ए टू वन इसका कोफैक्टर, ए टू टू इसका cofactor, A two three cofactor, उसके बाद A three one cofactor, A three two cofactor, A three three cofactor है, ऐसा इसका ट्रांसपोज कर देंगे, ठीक है। चलिए बढ़ते आगे, इसके कुछ प्रॉपर्टीज हैं जो प्रॉपर्टी एग्जामिनेशन में नहीं आता है bsc के अंदर में प्रूफ करने के लिए, एक भी प्रॉपर्टी नहीं आता है, लेकिन इसका यूज पड़ेगा आगे इनवर्स के टॉपिक्स को पढ़ने के लिए, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, दो कोई मैट्रिक्स है, दोनों का दोनों मैट्रिक्स कैसा है, स्क्वायर मैट्रिक्स है, दोनों का ऑर्डर सेम है, एन ऑर्डर का है। तब कहता है adjoint of A into B, adjoint of A into B जब निकालने जाएंगे मेरे भाई, adjoint of A into B तो उल्टा लिखेंगे, adjoint of B into adjoint of A, A B है तो बी ए बना देंगे। इसका नाम होता है रिवर्सल लॉ। क्या होता है नाम इसका? रिवर्सल लॉ मेरे भाई, रिवर्सल लॉ, ठीक है। और एडज्वाइंट ऑफ ए का ट्रांसपोज होगा तो ट्रांसपोज होल का कर लेंगे, ट्रांसपोज होल का कर लेंगे, होल का ट्रांसपोज। अगर कोई स्केलर होगा, यहाँ पर कोई रियल नंबर है के, वो अगर मल्टीप्लाई में होगा तो के का पावर एन माइनस वन बाहर लेंगे, के का power n minus one, n बोले तो ऑर्डर, एडज्वाइंट ऑफ ए लिख लेंगे। Adjoint of determinant of A, determinant adjoint का डिटर्मिनेंट, एडज्वाइंट का डिटर्मिनेंट बराबर डिटर्मिनेंट ऑफ ए का पावर कितना, n minus one, order minus one. Adjoint का एडज्वाइंट अगर पूछ रहा है आपसे तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए का पावर कितना, एन माइनस टू, इंटू कितना ए। फिर से इसका डिटर्मिनेंट पूछ रहा है, determinant of adjoint of adjoint of A, मतलब एडजॉइंट ऑफ ए का पावर एन माइनस टू। ठीक है, चलिए बात करते हैं आगे। इनवर्स ऑफ ए मैट्रिक्स, ये टॉपिक है अपने पास काम का, ये हमारे सिलेबस में एग्जामिनेशन में आता है, ध्यान से दीजिएगा। ए और बी हमारे पास दो मैट्रिक्स है, दोनों का दोनों मैट्रिक्स कैसा है सर? स्क्वायर मैट्रिक्स है, दोनों का दोनों का ऑर्डर सेम है और इस तरह से है, इस तरह से का मतलब ए बी बराबर बी ए बराबर में आई है, मतलब ए को बी से मल्टीप्लाई करो, बी को ए से मल्टीप्लाई करो, रिजल्ट अगर आई बन रहा है, इन दैट केस हम बी को बोलते हैं inverse of A, B is known as inverse of A, B is known as inverse of A. ठीक है बंधु, और इसको डिनोट करते हैं हम लोग किससे, इसको डिनोट करते हैं हम ए इनवर्स से। दैट इज ऐसा कह सकते हो कि बी बराबर कितना होता है sir, A inverse, B is equal to में ए इनवर्स। ठीक है, हाँ जी। अब ध्यान दीजिएगा आगे, ध्यान दीजिएगा मेरे बंधु, ध्यान दीजिएगा। इसके लिए एक प्यारा सा फार्मूला ए इनवर्स निकालने का। अब ध्यान दीजिएगा, मैं आलतू फालतू अब कमेंट वगैरह पर ध्यान नहीं दूंगा, कमेंट के चक्कर में मैं समय ज्यादा ले लिया, अब पढ़ा गया पढ़ाया कम, इसीलिए पढ़ाने पर काम ज्यादा करना है, समय ध्यान दीजिएगा भैया, ध्यान दीजिएगा, ये जो फार्मूला आपके पास है ए इनवर्स बराबर में one by determinant of A into adjoint of A, यहां पर ख्याल रखिएगा ये जो ए है, ए का डिटर्मिनेंट जीरो नहीं होना चाहिए, और जिस मैट्रिक्स ए का डिटर्मिनेंट जीरो नहीं होता है that matrix is known as non singular matrix. क्या बोलते हैं इसको? Non singular matrix, non singular matrix. तो ए इनवर्स तभी एग्जिस्ट करेगा जब मैट्रिक्स कैसा होगा, नॉन सिंगुलर होगा। ठीक है भाई, अब ध्यान दीजिएगा, यहां पर से ध्यान दीजिएगा, A inverse is equal to one by determinant of A into adjoint of A है। A inverse is equal to one by determinant of A into adjoint of A है। वैसे इस फार्मूला का भी प्रूफ नहीं आता एग्जामिनेशन में, आप ट्वेल्थ में पढ़ चुके हैं, लेकिन फिर भी हम इसको प्रूफ कर देते हैं। प्रूफ, अब देखो अभी जस्ट हमने कहा यहाँ पर प्रॉपर्टी हमने पढ़ा कि ए इंटू ए, अच्छा ये प्रॉपर्टी तो इसमें लिखना बाकी रह गया भाई, इसमें खतरनाक प्रॉपर्टी जिसका जरूरत पड़ेगा उसको टाइप ही नहीं किया मेरे भाई ने, बहुत खतरनाक प्रॉपर्टी होता भाई। एक सातवां नंबर प्रॉपर्टी और लगा लो इसका, A into adjoint of A बराबर में adjoint of A into A must be equal to determinant of A into I. ये तो भाई साहब ने लगाया ही नहीं, इसी का तो जरूरत पड़ता है आगे चल के। ठीक है, अब सुनिए, किसी भी मैट्रिक्स को उसके एडजॉइंट से मल्टीप्लाई करेंगे या एडजॉइंट को उस मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो determinant of A into I बनेगा। अच्छा सर, इसका मतलब मैं यहां से ये बात कर लूं, ठीक है भाई। अब यहां से इसका प्रूफ के बारे में बात कर रहा हूं, तो मैंने अभी जस्ट कहा आपको लास्ट प्रॉपर्टी एड ऑन किया अभी, A into adjoint of A या adjoint of A into A must be equal to होता है determinant of A into I.
ठीक है, अब ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिएगा, अगर हम सभी में डिवाइड कर दे डिटर्मिनेंट ऑफ ए से तो कोई दिक्कत नहीं। जी सर कोई दिक्कत नहीं, डिटर्मिनेंट ऑफ ए से डिवाइड कर दिया हर एक में, ईच में। तो हमारे पास जो है क्या लिख सकते हो, A into adjoint of A sir में adjoint of A multiplied by A divide by determinant of A बराबर कितना sir, determinant of A into I divide by determinant of A. ठीक है जी, अब यहां से दोनों गायब हो गया, बिल्कुल सर। अब ठीक कर लो इसको थोड़ा सा, ठीक कैसे करूं सर, ए इंटू इसको लिख दिया मैंने adjoint of A divide by determinant of A, बिल्कुल, और यहां पर मैं लिख दिया adjoint of A divide by A का डिटर्मिनेंट, अब फिर इंटू में ए ये वाला बराबर कितना आई। क्या इसका शकल ऐसा हो गया क्या, ए बी बराबर के उस साइड में बी ए बराबर आई बन गया? यस सर बन गया। इसका मतलब मैं यहां से बोल सकता हूं मेरे भाई, यहां से बोल सकता हूं कि बी के जगह पे क्या लिखा हुआ है, इसका मतलब यहां से बोल सकता हूं कि बी के जगह पे लिखा हुआ है एडज्वाइंट ऑफ ए बट्टा में डिटर्मिनेंट ऑफ ए। अब बी को ही बोलते हैं क्या चाहिए हम लोग, ए इनवर्स, जस्ट पीछे का डेफिनेशन है, बी को ही बोलते हैं ए इनवर्स, यानी कि लिखो यहां पर से ए इनवर्स बराबर one by determinant of A into adjoint of A. ये प्रॉपर्टी अपना काम, ये जो फार्मूला अपना बहुत काम का है, लेकिन इस फार्मूला का प्रूफ एग्जाम में नहीं आता है। इसका एक प्रॉपर्टी है जो ज्यादा प्रूफ में आता है एग्जामिनेशन में, ध्यान दीजिएगा इसमें। सबसे पहला प्रॉपर्टी है डबल टाइम्स इनवर्स करेंगे तो वापस वही इनवर्स रह जाएगा, और ए इंटू बी का इनवर्स होगा तो B inverse into A inverse होगा, उल्टा होता है मेरे भाई, रिवर्सल लॉ नाम है इसका, रिवर्सल लॉ, रिवर्सल लॉ, ये उल्टा हो जाता है। और यही प्रॉपर्टी जो है आपके एग्जामिनेशन में आ सकता है, आता है बस, बाकी सब दिखाने के दांत है, काम के कोई दांत नहीं है, उसको प्रूफ भी करेंगे, बाकी सब फालतू बातें हैं। ए ट्रांसपोज का इनवर्स बराबर ए इनवर्स का ट्रांसपोज, ए इनवर्स का डिटर्मिनेंट बराबर डिटर्मिनेंट ऑफ ए का इनवर्स, मतलब क्या, ए इनवर्स का डिटर्मिनेंट बराबर one by determinant of A, ऐसा कुछ।
और ए इंटू ए का इनवर्स बराबर में ए इनवर्स इंटू ए बराबर आई, मतलब किसी भी मैट्रिक्स को उसके इनवर्स से मल्टीप्लाई करो या इनवर्स को उसके मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई करो, रिजल्ट देगा हमें आई। किसी भी स्केलर से मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे तब उसका इनवर्स निकालेंगे तो वन बाई के इंटू that matrix का इनवर्स। ठीक है, अब ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिएगा, अब ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिएगा। अब कहानी यहां पर से ये है कि के यहां पर कोई भी नॉन जीरो रियल नंबर होना चाहिए। ठीक है, अब सुनो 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 सुनो, बात को सुनो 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 सुनो। तो परी पांच नंबर भी, पांच तो मेरे ख्याल से एग्जामिनेशन में नहीं आता है, यूज होता है इसका, लेकिन पांच नंबर एग्जामिनेशन में नहीं आता है। पांच नंबर तो इसमें एग्जामिनेशन में इसका यूज है, इसका यूज पड़ता है क्वेश्चन बनाने में, लेकिन एग्जामिनेशन में नहीं आता है। सिर्फ एग्जामिनेशन में प्रूफ करने के लिए ये आएगा सेवन मार्क्स में, ये वाला सेवन मार्क्स में आएगा। ठीक है, हाँ जी, चलिए इसको प्रूफ करते हैं हम लोग। प्रॉपर्टी नंबर, प्रॉपर्टी फाइव को प्रूफ, सॉरी टू को प्रूफ करते हैं। प्रूफ करने का दो मेथड बनेगा हमारे पास में। मेथड वन, लेकिन एग्जामिनेशन में आप कौन सा मेथड लगाओगे वो मैं बाद में बताऊंगा। मेथड वन यहां पर से ए इंटू बी का इनवर्स पूछ रहा है, ए इंटू बी का इनवर्स आप लिख सकते हो यहां पर से one by determinant of A B into में sir adjoint of A B, adjoint of A B, ऐसा है ना जी। अब सुनना ध्यान से, हम यहां पर से लिख सकते हैं कितना डिटर्मिनेंट में इंटू अलग अलग होता है, बच्चे में क्लास में आप पढ़ लिए होंगे। बिल्कुल सर, एडज्वाइंट रिवर्सल लॉ को फॉलो करता है, बी पहले ए बाद में। हम्म, और उसके बाद सर यहां पर से कह सकता हूं ये इसके अंदर भेज दो, तो one by determinant of B into adjoint of B. ठीक है भैया, आ, इसको इसके पास भेज दो क्योंकि नंबर है डिटर्मिनेंट कहीं भी जा सकता है। डिटर्मिनेंट का मतलब नंबर, ये यहां है तो यहां अंदर कहीं जा सकता है, नंबर है, कोई दिक्कत नहीं है। अब ध्यान दीजिएगा यहां पर से, तो हम कह सकते हैं ये बी इनवर्स का फार्मूला बन गया और ये किसका, ए इनवर्स का फार्मूला बन गया। जी सर, जी हाँ। तो लेकिन इस मेथड का लगाओगे यूज एग्जामिनेशन में तो नंबर मिलने का चांस कम रहता है, क्योंकि वो मेथड थोड़ा सा घरेलू टाइप का हो जाता है। मेथड टू में हम बात करेंगे, इसका यूज आपको एग्जाम में करना है।
इसका एग्जामिनेशन में यूज करना है, ठीक है, कैसे यूज करना है। तो जो आप जानते हैं, थोड़ा देर पहले जान लिए कि ए इंटू बी अब बी इंटू ए बराबर आई बन जाता है, तो इन that case हम बोलते हैं कि बी जो है ना वो ए इनवर्स है, ऐसा ही कुछ, बिल्कुल, मतलब ए इंटू ए इनवर्स बराबर आई होता है। तो हमें यही प्रूफ कर देना है जिस मैट्रिक्स का हमें यहां पर देखोगे इसका इनवर्स ये दिखाना है, तो इसको इसी से मल्टीप्लाई करेंगे, इसका इनवर्स ये दिखाना है तो इसका इसके इनवर्स से मल्टीप्लाई करने पर आई बनना चाहिए। क्या बनना चाहिए? आई बनना चाहिए मेरे भाई, आई बनना चाहिए। तो हम करने क्या जा रहे हैं यहां पर से, सिंस ए इंटू बी का multiplication B inverse into A inverse के साथ करेंगे, उल्टा सीधा दोनों काम करेंगे, ठीक है। और हम इसमें लगाएंगे एसोसिएटिव लॉ, पूरा एकदम बढ़िया तरीका से डिजाइन बना के इसको लिखेंगे भैया। बी इनवर्स ए इनवर्स को बी से मल्टीप्लाई हुआ, इसमें लगा दिया भाई मैंने यहां पर लगा दिया भाई एसोसिएटिव लॉ। क्या लॉ? एसोसिएटिव लॉ, एकदम बढ़िया तरीका से बताना है। इसका मतलब यहां से लिख दिया मैंने ए इंटू, फिर से associative law, B into B inverse into क्या sir, A inverse, again associative law लगा दो, फिर से एसोसिएटिव लॉ लगा दिया, ठीक है भाई। अब ध्यान दीजिएगा यहां पर से ए इंटू में अपने पास B inverse into B I बनता है, किसी भी मैट्रिक्स को उसके इनवर्स से मल्टीप्लाई करते हो तो आई बनता है, जैसा कि हम थोड़ा देर पहले भी करें। पांचवा number A into A inverse बराबर आई या A inverse A into A inverse A, A inverse into A बराबर आई। अब यहां पर लिख देंगे ये, ये जो लॉ हुआ ये किसकी वजह से ऐसा हुआ, तो यहां पर लगाएंगे सर ये आई, इसके वजह से by existence of identity, existence of identity, identity sorry inverse, sorry inverse, inverse identity नहीं इनवर्स, इनवर्स लॉ के हिसाब से बी इनवर्स बी बराबर कितना आई। फिर से अब यहां पर जो काम कर रहा है, यहां पर, यहां पर कर रहा है एग्जिस्टेंस ऑफ आइडेंटिटी, यहां पर आइडेंटिटी खेल रहा है। इसको थोड़ा सा मैं दुबला पतला कर दूं भाई साहब को। अब यहां पर लगा दिया मैंने बाय एग्जिस्टेंस ऑफ आइडेंटिटी। किसी भी मैट्रिक्स को अगर आई से मल्टीप्लाई होगा तो कोई फर्क नहीं पड़ता भैया, यानी कि A inverse in into I, A inverse ही रह जाएगा। अब फिर से एग्जिस्टेंस ऑफ इनवर्स लगा दो, एग्जिस्टेंस ऑफ इनवर्स लगा दो तो फिर बन जाएगा ये आई।
इसका मतलब इस दोनों का प्रोडक्ट आई बन रहा है। सीधा उल्टा करो, मतलब पहले इसको बाद में मैं इसको लिखो, यानी कि यहां पर से अगर बात करेंगे हम also B inverse A inverse का मल्टीप्लीकेशन किसके साथ, ए इंटू बी के साथ, फिर वही लॉ सब रिपीट करोगे। क्या करेंगे, पहले बी इनवर्स को साइड कर लेंगे, इसको अंदर में ए बी इंटू सी है तो हम क्या कर देंगे, इसमें ए इंटू बी सी लिखेंगे। ए इंटू बी सी का मतलब ए बी लिख दिया, ऐसा कुछ सीन। अब ये किससे किया, तो by associative law, by associative law ये लिखना जरूरी है मेरे बंधु, लिखना जरूरी है, लिखोगे तभी नंबर पाओगे, लिखोगे तो नंबर पाओगे, ठीक है। हाँ सर, अब ध्यान दीजिएगा यहां पर से फिर से एसोसिएटिव लॉ लगा दो एक बार और, खींचातानी कर दो इसके अंदर में। क्या खींचातानी करना है सर, बी इनवर्स इंटू इसके अंदर में देखा जाए तो ए इनवर्स इंटू ए को साथ कर दिया है। तीन में से किसी दो को अगर साथ रख रहे हो ना तो वहां एसोसिएटिव लॉ ही काम करता है, कर दिया। अब क्या करो, यहां पर एग्जिस्टेंस ऑफ लगा दो inverse, existence of inverse by existence of inverse, existence of inverse. क्या कहता है existence of inverse, B inverse into I A, sorry I B, ऐसा। अब आई बी मतलब बी किसके वजह से, किसके वजह से, एग्जिस्टेंस ऑफ आइडेंटिटी। यहां लगा देना भैया existence of identity, existence of identity. अब यहां से बी इनवर्स इंटू बी बराबर फिर से आई बन रहा है, जिसको बोलते हैं हम लोग एग्जिस्टेंस ऑफ इनवर्स, ठीक है भाई। यहां से हम ये जान रहे हैं कि ए इंटू बी का, ए इंटू बी का प्रोडक्ट बी इंटू ए के साथ जब करे, B inverse into A inverse के साथ, या यहां पर उल्टा काम करे B inverse into A inverse A B, तो हमें रिजल्ट पाया क्या सर, आई पाया। बिल्कुल सर, इसका मतलब यहां से कह सकते हैं भाई, इसका मतलब डायरेक्ट बोलोगे इस दोनों का प्रोडक्ट आई बन रहा है, इस दोनों का प्रोडक्ट आई बन रहा है, मतलब इसका इनवर्स ये होगा और इसका इनवर्स ये होगा, मतलब ए बी का इनवर्स बराबर में बी इनवर्स और ए इनवर्स। आपको एग्जामिनेशन में इस मेथड को अप्लाई करना है मेरे भाई बहन, मेरे भाई बहनों, बच्चों, प्यारे प्यारे बच्चों, इस मेथड का अप्लाई करना है, ठीक है।
अब चलिए मेरे भाई इस पर एक क्वेश्चन देख लीजिए। एग्जामिनेशन में क्वेश्चन आने का भी चांस रहता है, एक क्वेश्चन इनवर्स का आने का पूरा पूरा चांस रहता है। एक क्वेश्चन भी मैं इस पे लगा देता हूं ताकि इनवर्स कंप्लीटली खत्म हो जाए। ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, एग्जामिनेशन में कई बार रिपीट हो चुका है इस क्वेश्चन, ये क्वेश्चन। ध्यान दीजिएगा, A inverse if A inverse निकालो, अगर इनवर्स एग्जिस्ट करता है तो यहां पर ए मैट्रिक्स अपने सामने में दिया हुआ है, पूरा बढ़िया से विधिवत हम इसको बताएंगे, चिंता मत करिएगा, ठीक है। अब देखिए यहां पर जो है इस क्वेश्चन में ए दिया अपने सामने में बिल्कुल, तो सबसे पहला काम करना है कि आपके अपने कॉपी में इस क्वेश्चन को उतारना है। ए इज इक्वल टू अपने पास दिया हुआ है थ्री, थ्री माइनस का फोर, उसके बाद टू माइनस का थ्री एंड फोर, जीरो माइनस में वन एंड वन।
हाँ भाई तुम लोग फिर से शुरू हो गया, स्किप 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 स्किप। अब देखो यहां पर जो है मेरे भाई, यहां पर इनवर्स निकालना है तो ए का डिटर्मिनेंट निकालना सबसे जरूरी है। इधर से एक्सपेंड करोगे, थ्री रखोगे भैया, ये गया तो अपने पास आ गया माइनस का थ्री, अब प्लस का फोर है ना, और उसके बाद इधर चले आते हो माइनस टू, पहला कॉलम से एक्सपेंड कर रहा हूं, इसको इसको छोड़ दिया, माइनस का तीन अब प्लस का चार, ठीक है, माइनस का तीन, इसको इसको मैंने छोड़ दिया, माइनस का तीन प्लस का चार, ये भी कहानी खत्म। उसके बाद बात करते हैं हम लोग लास्ट में जीरो, <clears throat> यहां पर से आ जाएगा अपने पास थ्री इंटू वन थ्री, ये हो जाएगा वन तो टू, यानी कि वन आ रहा है, नॉट इक्वल टू जीरो। इसका मतलब सर ए इनवर्स एग्जिस्ट करेगा, ए इनवर्स एग्जिस्ट करता है। अब निकाल लोगे इसका कोफैक्टर्स, इसका निकालेंगे यहां पर से जस्ट क्या चीज सर, कोफैक्टर्स। बड़ा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है मेरे भाई, ये क्वेश्चन जो है ये क्वेश्चन भी एग्जामिनेशन में आ सकता है और इस टाइप का क्वेश्चन भी आ सकता है, ठीक है भाई। हाँ अब सुनिएगा ध्यान से मेरे भाई, सुनिएगा ध्यान से। अब क्या करेंगे, सबका कोफैक्टर निकालें। कोफैक्टर के लिए फॉर्मा तैयार कर लोगे, A one one, A one two, A one three, इस तरह से फॉर्मा तैयार कर लेना। ये सब कोफैक्टर्स के सिंबल्स हैं। ए टू वन, उसके बाद ए टू टू, उसके बाद बात करेंगे हम लोग हम्म A two three, A three one, A three two और ए थ्री थ्री के बारे में बात करेंगे।
अब तरीका क्या होगा अपने पास, सबका माइनस निकालना होता है, लेकिन एक जुगाड़ समझना है, माइनस निकालने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। जुगाड़ क्या समझोगे, यहाँ दोनों का सम इवन नंबर है तो प्लस में लिखोगे एम वन वन, दोनों का सम ऑड नंबर है तो माइनस में लिखोगे एम वन टू, दोनों का सम इवन नंबर है तो प्लस में एम वन थ्री, ये माइनस में एम टू वन, ये प्लस में एम टू टू, ये माइनस में एम टू थ्री, प्लस में एम थ्री वन, और फिर माइनस में एम थ्री टू, फिर प्लस में लिखोगे एम थ्री थ्री। और इवन पे कहानी होता है, इस दोनों का सम अगर इवन नंबर हो तो प्लस, अगर माइन और नंबर हो तो माइनस। अभी सब में इक्वल टू साइन लिख दो। अब देखो कितना मजा आता है इसको लिखने में, वैल्यू सब निकालने में। भैया सब क्या करते हैं, धड़फड़ा के बेचैन रहते, भैया कैसे निकलेगा, बड़ा कंफ्यूजन होता है इसमें। कोई कंफ्यूजन नहीं है, अपने प्लेट तैयार कर दिया, बस समोसा लिट्टी छोला सब डालते जाओ, नाश्ता तैयार। ध्यान दो इसमें, इसका निकालेंगे को माइनर, तो इसको इसको स्किप कर दो, माइनस तीन अब प्लस का चार, यानी कि एक बनेगा, लिख दो वन। अब इस पे आओ, इसको इसको छोड़ दो, दो एकम दो माइनस जीरो, दो आ रहा है लेकिन यहाँ माइनस है तो माइनस के साथ दो। अब इसको छोड़ो, हम्म, इसको छोड़ दोगे माइनस टू, इधर में कितना आ रहा है जीरो, तो माइनस टू रहेगा। अब इस पे आ जाओ, इसको इसको स्किप करा, तीन माइनस का अब प्लस का चार, यानी कि एक माइनस के साथ, क्योंकि यहाँ माइनस है। फिर इसको इसको स्किप कर दिया तो आगे अपने पास में थ्री अब माइनस में जीरो, तो थ्री प्लस के साथ। इसको इसको छोड़ दिया मैंने, तब माइनस का, ओ, ओ एक मिनट, एक इसको चेक कर लूं, यस थ्री माइनस जीरो, ठीक है वो। इसको इसको छोड़ दिया, थ्री माइनस का जीरो, यानी कि थ्री बट माइनस के साथ, माइनस थ्री जीरो, ठीक है। नहीं इसमें थोड़ा गड़बड़ हो रहा है। लास्ट वाले में इसको इसको छोड़ दिया तो थ्री, ओहो माइनस थ्री, आप फिर उसके बाद में जीरो, तो प्लस हो जाएगा ये ना। अब यहां पर से आ जाओगे, इसको इसको छोड़ दो, चार तिया बारह, चार तिया बारह जीरो, इसको इसको छोड़ दो, चार तिया बारह माइनस के आठ चार, लेकिन माइनस के साथ। इसको इसको छोड़ दो, खत्म कहानी इसका, माइनस नाइन अब plus six, minus nine plus six, minus nine plus six, three minus के साथ।
क्या सब ठीक है? सब ठीक है? कोई पढ़ भी रहा है मेरे साथ? कोई पढ़ रहा है क्या मेरे साथ? नहीं ना, कोई बात नहीं, चलिए स्किप कीजिए, कोई पढ़ नहीं रहा है तो। अगर इसमें थोड़ी बहुत एरर अगर हो गई हो मेरे से तो आप इसको क्रॉस चेक कर लीजिएगा। हमने जल्दी में किया है, नंबर्स का हो सकता है थोड़ा बहुत कैलकुलेशन में कभी इधर उधर हो गया हो, तो घबराने की आवश्यकता नहीं है, ठीक कर लीजिएगा इसको। अब बात करेंगे adjoint of A, therefore adjoint of A, hmm, जितना भी माइनस कोफैक्टर्स निकला है उस सब का ट्रांसपोज फटाफट में एलिमेंट सब पहुंचाओ। One minus two minus two, one minus two minus two. उसके बाद बात करेंगे इसमें तो minus one three three, minus one three three. उसके बाद बात करेंगे हम लोग तो zero minus four minus three, zero minus four minus three. चलो बढ़िया बढ़िया। अब ट्रांसपोज लिख दो यहां पर से, one minus two minus two, minus one three three, zero minus four और माइनस थ्री। हमने ट्रांसपोज भी कर लिया। अब अपने पास तैयार हो गया क्या चीज सर? एडज्वाइंट। अब ए इनवर्स बराबर लिखेंगे one by determinant of A into adjoint of A. इसका मतलब सर यहां पर से हम कह सकते हैं कि one by determinant of A मतलब वन, एडज्वाइंट मतलब यही भाई साहब लगा दो। हाँ सर लगा दिया। और इसका मतलब ये तो वापस वही रह जाएगा ना? यस सर वापस वही रह जाएगा, क्योंकि वन से डिवाइड करने का कोई मतलब नहीं बनता है। इसका मतलब यही फिर वापस आ जाएगा यहाँ पर। ये आपके सामने ए इनवर्स मिल गया, आंसर तैयार। ये क्वेश्चन भी बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो आज की क्लास में हम यही तक रखना चाहेंगे। अगर आप किसी बच्चे को इसका पीडीएफ नोट्स चाहिए, पीडीएफ नोट्स चाहिए वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट में, पीडीएफ नोट्स चाहिए, इसका नोट्स अगर पीडीएफ में चाहिए, ठीक है, पीडीएफ फॉर्मेट में फ्री में, तो आप हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। हमारा ऐप है Thakur sir maths, Thakur sir maths, जिस नाम से हमारा यूट्यूब चैनल है उसी नाम से। अगर ऐप डाउनलोड करने में असमर्थ है, डाटा आपके पास नहीं, मोबाइल में स्पेस ज़्यादा नहीं है, तो टेलीग्राम तो होगा ही, तो टेलीग्राम पर भी इसी नाम से हमारा चैनल है, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वहां पर पीडीएफ नोट्स आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में मिल जाएगा। आज की क्लास में हम इतना ही रखेंगे, फिर मुलाकात करेंगे कल नहीं परसों आप लोगों से एक नए टॉपिक के साथ। तब तक घर पर रहिए, मुस्कुराते रहिए, खूब मन ला के पढ़ते रहिए और वीडियो को लाइक करते जरूर जाइएगा। और नए बच्चे जुड़ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। आप सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिएगा तो बस मोटिवेशन मिलता है, अच्छा लगता है, मज़ा आता है और कुछ खास बातें नहीं होती है। Bye bye, love you, love you, love you बच्चों, बाय बाय।